तो गाड़ी चलाई भईया अब लग रहा है किसको चार्ज करना पड़ेगा तो दोस्तों यह है एमजी की कॉमेट छोटी सी गाड़ी लाँच हुई है और मैंने और प्रियांशु ने जम के इसको चलाई है धून के चलाई है प्रियांशु एक बात बड़ी जबरदस्त कहा रहे थे चलते-चलते कि एक चीज होती तो मज़ा आ जाता पांच लाकी होती ना तो मज़ा आया था पांच लाकी वैसे दर्श्त को आपको बता दे कि यह आठ लाक कंपणी में इसका रेट टाय किया हुआ है एक्स शोरूम प्राइस मतलब जब आप इसे खरी देंगे तो कुछ-कुछ बढ़ी जाएगा कर देखे काड़ी छोटी है ना प्रियांशू तो छोटी है लेकिन हाँ अगर आप फ्रेंट में बिठाते हैं तो मेरी हाइट के शैफिट के प्लस के जो लोग है वो बैठ सकते हैं पीछे लेकिन एक ताद दो नहीं बैठ नहीं पाएंगे हाँ लेकिन फिर भी मतलब अगर और नैनो से छोटी इसकी साइज है तो लोग यह सोचेंगे कि अंदर से भी छोटी होगी लेकिन इसा है नहीं लेकिए डोर इसका बहुत बड़ा है मज़दार है यह अच्छा लग रहा है तू डोर है तो बड़ा दिया हुआ है एंट्री के लिए भाई साब हमारे भीमका है साथी गुसेंगे और आप लोगों दिखाएंगे कि क्या एंट्री में क्या कोई दिक्कत आ रही है साथ में म बंदू चीक है यह मैंने कर दिया बंद और मैं भी अब आ रहा हूं अंदर अब बताए भाई साब कैसा लग रहा है बिल्कुल कंफर्टिबल है इस्पिशियस है मेरे ले लिए भी वेक्दम पाहर देखके उमीद नहीं है कि अंदर इतनी जगे होगी लेकि जगे है यह अग्जैक्ली दूर जो इतना प्यारा है इस पर सारी जो नकाशी आपको दिख रहे है ना जो सॉफनेस है वो जबरदस्त है अचा प्यांशू हमने जो इसके फीचर ट्राई किये तमाम खास्तों से यह स्क्रीन जो इसका 10.25 इंच का दो-दो स्क्रीन दिया हुआ है वो भी जबरदस्त है ना शांदार बहुत शांदार और एम जी की जो खास्तियात है इंटरनेट इंसाइड वो डस्टिफाइड करने के लिए स्क्रीन तो बनती है की इसमें दिया है कि इसमें आपको की लेस है बस आप अपने पॉकेट में रखें अंदर बैठेंगे वेलकम करेग आओ न आपा अंदर आगे बैठो तो थोड़ा सा और कुछ बताते हैं लोगों को देखिए यह खासियत तो है इस गाड़ी की बहुत स्मूछली आप आगे बैठ सकते हैं यह और दो लोग बैठे हुए हैं मतलब मेरी भी हाइट पांच दस से बहुत चम भी नहीं है अब इनकी तो छे प्लस है फिर भी हम आराम से बैठे हुए हैं लग स्पेस मिला हुआ है बैठने के लएची ताशी जगा है पीछे भी दो लोग आराम से बैठ सकते हैं अब यहां पे जो तमाम चीजे दी हुए है न उसमें जो हमें जो सबसे बहतरीन लगा वो इसका इन्फोर्टेन्मेंट सिस्टम गाड़ी के कुछ भी आपको कर रहे हो ना हर तरह की इन्फोर अब यह पठना में दौड रही होती है अच्छा देखिए अब यह गाड़ी का यह खास बाती है कि पावर भी इसकी कम नहीं है मैं और प्रियांशू जब चला रहे थे तो इतनी चोटी गाड़ी 105 तक चली गई थी तो यह बड़ी बात है 45 की पावर है 110 का टॉर्ख है जब आप चाहाई पर जाएंगे न तो वो इसका मज़ा आपको समझ में आएगा इसके अलावा प्यांशू वो हम लोग पार कर रहे थे तो वो बताए कि किस तरफ है अच्छी इसके खासियत मुझे लगी कि अगर आप बाहर देखेंगे गाड़ी बड़ी छोटी है आप अंदर बैठते हैं आप कुछ अगे लेकिन जो सबसे बड़ी जो एक समस्या आती ह है मेट्रो सिटीज में पार्किंग यह इतनी शांदार तरीके चाप इस गाड़ी को पार कर सकते हैं कि जंजट ही कतम और बहुत आसानी से टर्न हो जा रही है ना 4.5 एम का वो टर्निंग रेडियस है बहुत स्मूथली बहुत स्मूथली तो अच्छा इसको बनाया भी गया है इसी लियास से मतलब कंपनी खुदी क्लें कर रहे कि भाई यह शहरी मुव्मेंट के लिए मॉबिलिटी के लिए यह है यह गाड़ी मतलब आप शहर में कहीं कुछ जगों पे जा रहे हैं और वहां कुछ थोड़े मड़े काम करने हैं तो वहां पर आप इस तो ले जा सकत बिलकुल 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 शहरों के लिए गाड़ी बहुशांदार है लेकिन फिर वही बात पांच लाग होता ना तो मज़ा आ जाता है पांच लाग पे तो मामला अटका हुआ है पांच लाग तो खैर कंपनी ने किया नहीं बलकि शूरु-शूरु में जब रेट नही रहे थे और वाकई आपकी बात एक हद तक सही भी है कि कि जब गाड़ी पहली बार कोई लेगा ना तो आठ लाग सुनेगा और इस साइज की गाड़ी तो वो शायद कुछ और ऑप्शन पे भी सोचे कि आठ लाग क्यों कुछी आठ लाग एक आम आजमी के लिए बड़ी ब मेंटें किया है तो उसी साथ तो तमाम चीज़ें दी हैं कहीं से आपको बिल्ट क्वालिटी हो या लुक हो या फीचर सो उसमें तो आप नहीं काच सकते बाकि कमिया तो कुछ ना कुछ रहती है और हम लोग तो इसमें माहिर हैं निकाल के बैटे ही कि क्या-क्या है एक तो सबसे बड़ा निकाल लिया है कि पांच लाग होती तो मजा आ जाता है अचा ये डोर जो है न मुझे ये लग रहा था कि बड़ा डोर है तो ये अच्छी बात है एंट्री में बहुत लेकिन पता है जब हम इसको पार कर रहे थे तो आपको याद होगा कि जब यहां पे बि पार्किंग में कि आपको दोनों तरफ की जो गाडिया है उनसे डिस्टेंस में रखना पड़ेगा नॉर्मल गाड़ी से जादा स्पेस इस गाड़ी को चाहिए कि तूर काफी बड़े है ऐसे में तो फिर वही वही होगी न कि पार्किंग छोटी जगह में हो जारी है लेग है कि इस गाड़ी में थोड़ा सा बहतर और किया जा सकता है जो पीछे पैक का जो स्पेस गाड़ी के पीछे से हमां अक्सर डिक्की कहा गरता है वह इस पेस नहीं है चोलना दिखाते हैं लोग को बिलकुल मुझे लगता यह डिक्की बनी है सिर्फ इस गाड़ी के किसी एक स्टैपनी की तौर पर टायर रखने के लिए डिक्की नहीं है यह बस एक जगह है छोटी सी लेकिन हाँ यह चीज है कि इसमें अगर आप चाहें स्पेस बनाना तो इसके जरीए ऐसे स्पेस बना सकते हैं ल लगया है नहीं एक और चीज थी ना जब हम चला रहे थे तो हमें जहां ब्रेकर मिल रहा था वह जटके लग रहे हैं थोड़ा सा इस गाड़ी का मुझे लगता है कि और उसकी लोग हो सकती है अच्छा उसकी बड़ी वज़े तो टायर भी तो सकता है यह चुट्टू सा त टायर है मैं कहूंगा टायर में बिल्कुल नैनो की तरह ही है और यह चोटे टायर की खैर यह एक डिमेरिट होती है कि वह उस तरह से आपको बंपी रास्तों पे वो इस मूतने से वह जटके जादा लगते हैं तो वह एक वज़े है चार्जिंग गरा उस पे बात कर लिज़ है भाई साब हमले जब सुरुषिन में फोन लिये थे याद है तो कितना टाइम लगा रात राद बर लगाते से जी बिल्कुल अब यह तो लग रहा है उसी स्टेज में है यह वह साथ गंटे नौ गंटे इनको चार्ज करो तब यह रेडी होंगी आजकल की इलेक्ट्रिक गाड़ियों में ऐसा नहीं है कि इ।प कर रहा है यह नहीं सपॉर्ट कर रहे हैं दिम तो आप कम insights में चार्ज करके और सकते आपके एक दिन का काम अरामसे यह एक कि चार्ज में कर दें हो सकता है आने वाले वक्त में चीज है दूर हो जाया मारी में फोदेटे में फोल जोट ही इस कहीं अधे ईसा है् और इसी वाइस से एक दिक्कत आएगी जब आपका इसी लॉंग टोर पर जाने के सोचेंगे न तो इसके साथ एक हिच एक डर मैसूस होगा कि भईया ले जाएंगे तो चार्ज नहां करें बिल्कुल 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 लेकिन यह सब चीज प्रियांशू वक्त के साथ ठी सहलेएं रहां लेकिन यह चीज है जो आपने कहा कि बाहर आने के लिए लोग परशान होगे लेकिन अगर शहरों में अगर कोई एक एक समान्य आदमी जो मेरी तरह का समान्य आदमी हो जिसे गाड़ी चाहिए अपने लिए अलग से सिर्फ चलाने कुछ अपने रोजमर्रा के काम के लिए तो वह उस गाड़ी के साथ जा सकता है लेकिन वही बात पाज लाग होता है तो मज़ा आया था प्रियांशुन गाड़ी तो छोटी है मज़ा भी आया चलाने में बिजली वाली भी है लेकिन सेफ्टी फीचर माइन रखता है तो मजबूत है कि नहीं गाड़ी है देखना ज़रूरी होगा कि नहीं मजबूत अभी पता कर लेते हैं कैसे अरे अरे भाईया ऐसे तोड़े पत सॉलिड लगे मजबूत है गाड़ी को अंदर से भी और बाहर से भी देखेंगे तो आपको यह समझ माएगा कि हाँ एक जो फॉरेंड बिल्ट कॉलिटी स्टेंडर्ड जो हम अपसर वो मेंटें किया है और एम जी और इसको मेंटें करती भी है और थोड़ी प्रीमियम इस उसकी एक अपनी पहचान है और शायद यही वज़ा है न कि यह पैसे जो आप बोल रहे है कि होना चाहिए कितना पांच लाट वो नहीं पा रहा है लेकिन अर्विन भाई एक समस्य आएगी स्टेफनी तो है ही नहीं अगर पंचर हो गई तो हाँ यह है यह मैंने भी एक्चली पूछा था कि अगर यह समस्य आ रहे है तो होगा क्योंकि आपने पीछे देखी लिया स्पेस से इत्तू सा है और लेकिन इसमें एक चीज है कि आप छोटी गाड़ी है तो बहुत ज्यादा स्पेस आप कल्पना भी नहीं कर सकते हैं कि तो फिर वो बड़ी में आ जाएगी गड़ी वाली रेंज में एक चीज है इसमें यह किट है इस तरह का कि अगर पंचर हो गई तो उस किट के जरीए आप उसमें एक फ्लूड है इतना चलाया हमने इस गाड़ी को लेकिन जी भारा नहीं एक राउंड और बनता है चली हमने बेड लगा लिया है ऑटोमेटी का मज़ा है बस ब्रेक दबाईए इसको डालिए ड्राइब मोड पे और एकदम आराम से एकसलेट करते हुआ हुआ है